हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA. TET special classes में आप सभी लोगों का स्वागत है। टीईटी स्पेशल क्लासेस के अंतर्गत मैं आप लोगों की UP TET, CTET, DSSSB तथा लिखित परीक्षा की एक साथ तैयारी करवा रहा हूं और इसमें मैं आपके लिए अलग अलग प्रकार के क्वेश्चंस लेकर आता हूं। संस्कृत के मैं सौ क्वेश्चन का अलग से पार्ट ला चुका हूं, बाल विकास के सौ क्वेश्चन का अलग से पार्ट ला चुका हूं, यूपी टीईटी 2011 का पेपर सॉल्व करवा चुका हूं। आगे और भी जल्द आपको पेपर्स मिलेंगे, अन्य क्वेश्चंस भी मिलेंगे। आज के इस पार्ट में हम लोग हिंदी वर्णमाला के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखेंगे, क्या-क्या हिंदी वर्णमाला के अंतर्गत पढ़ना है, इन चीज़ों को देखेंगे और समझेंगे, पढ़ेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आगे आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। दोस्तों आप देखते हैं पहले क्वेश्चन से। सबसे पहले आता है आपका वर्ण। वर्ण जो होता है ये आपकी भाषा की सबसे छोटी इकाई मानी जाती है, सबसे बेसिक जो स्वतंत्र इकाई होती है वर्ण मानी जाती है। अब ये क्या होता है, अक्षर समूह का दूसरा नाम वर्ण होता है। वर्ण के दो भाग होते हैं, स्वर और व्यंजन। अक्षर समूह के दूसरे नाम को वर्ण कहा जाता है। इसके दो भाग होते हैं मुख्यतः, एक आपका हो गया स्वर, दूसरा हो गया व्यंजन। अब आगे हम लोग स्वर व्यंजन के वर्गीकरण को समझेंगे, क्या-क्या वर्गीकरण है, इन चीज़ों को जानेंगे। इसके बाद सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला के वर्णों का विभाजन समझाइए। तो हिंदी वर्णमाला में कुल कितने बावन वर्ण हैं? ये क्वेश्चन आपसे बनता है, कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ण हैं? कुल बावन वर्ण हैं, जिनमें से आपके छियालीस वर्ण सिंपल होते हैं। इसके अलावा तीन संयुक्त वर्ण होते हैं, एक मिश्र वर्ण होता है और दो आयोगवाह वर्ण होते हैं। कितने? छियालीस वर्ण होते हैं, तीन संयुक्त वर्ण, एक मिश्र वर्ण और दो आयोगवाह वर्ण होते हैं। और इसमें आपके आते हैं ग्यारह स्वर होते हैं, स्पर्श व्यंजन पच्चीस होते हैं, अंतस्थ व्यंजन चार होते हैं, ऊष्म व्यंजन चार होते हैं। तो दोस्तों ये चीज़ें आप लोग देख लीजिए। अभी इन सभी का वर्गीकरण आगे हम लोग देखेंगे। और जहां आपको डाउट हो, कोई चीज़ समझ में ना आई हो, आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, अगर जरा सा भी आपको किसी से रिलेटेड कोई डाउट हो। अब देखते हैं आगे, स्वर किसे कहते हैं, स्वर क्या होता है? तो स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है। हिंदी वर्णमाला में कुल ग्यारह स्वर होते हैं। स्वर कौन से होते हैं? स्वर वे वर्ण होते हैं जिनके लिए हमें किसी अन्य वर्ण की या फिर आ, किसी अन्य स्वर की सहायता नहीं पड़ती है। ये बिना किसी सहायता से स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं। इन्हीं वर्णों को स्वर कहा जाता है। और इनकी कुल संख्या ग्यारह होती है, लेकिन लिखित रूप में तेरह माना जाता है, लेकिन व्याकरणिक रूप में ग्यारह स्वर होते हैं। अब आपका आता है आगे व्यंजन। व्यंजन किसे कहते हैं? तो व्यंजन वे वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण स्वर की सहायता से होता है। हिंदी वर्णमाला में कुल तैंतीस व्यंजन होते हैं। व्यंजन वे वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण जो किया जाता है, जो जिनका उच्चारण किया जाता है स्वर की सहायता से किया जाता है। बिना स्वर की सहायता से व्यंजन नहीं बोले जा सकते हैं।
एक बार आपका क्वेश्चन आया था कि व्यंजन किसकी सहायता से बोले जा सकते हैं, तो ये स्वर की सहायता से बोले जा सकते हैं, बिना इनकी सहायता के नहीं बोले जा सकते हैं। और ये कुल तैंतीस होते हैं और लिखने की शैली में पैंतीस माने जाते हैं, वैसे तैंतीस होते हैं। अब आपके आते हैं व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं। सबसे पहले स्पर्श या स्पर्शी व्यंजन होता है, इसके बाद अगला है अंतस्थ व्यंजन, उसके बाद है ऊष्म व्यंजन। ये तीन प्रकार के मुख्यतः व्यंजन होते हैं। इसके आगे जो होते हैं वो अन्य वर्ण भी होते हैं, उनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अब आता है ये आपके व्यंजनों का वर्गीकरण और उनका उच्चारण स्थान। तो इनमें सबसे पहले आपका आएगा स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन की कुल संख्या होती है जो पांच वर्ग होते हैं आपके, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग। ये पांचों वर्ग आपके आते हैं स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत। तो पांच वर्ग में प्रत्येक में पांच वर्ण होते हैं, तो फाइव इंटू फाइव यानी कि ट्वेंटी फाइव, कुल पच्चीस आपके वर्ण होते हैं। अब जो का वर्ग होता है यानी कि का, खा, गा, घा, णा, ये आपके आते हैं कंठ से, कंठ से बोले जाते हैं यानी कि गले से बोले जाते हैं। इसका दूसरा आता है चा, छा, जा, झा, वा, ये वर्ग चा वर्ग आता है, ये आपके तालू से बोले जाते हैं। तीसरा आता है आपका टा वर्ग। टा वर्ग में आता है टा, ठा, डा, ढा, णा, ये आते हैं मूर्धा से बोले जाते हैं। कैसे? मूर्धा से बोले जाते हैं। इसके बाद आता है ता वर्ग। ता वर्ग हो गया ता, था, दा, धा, ना। ता वर्ग के अंतर्गत आते हैं आपके दंत। कौन से होते हैं? दंत आते हैं, ता वर्ग के अंतर्गत बोले जाते हैं। इसके बाद सबसे अंत में आता है आपका पा वर्ग। पा में आते हैं पा, फा, वा, भा, मा, ये आपके ओष्ठ के, ओष्ठ से बोले जाते हैं। पहला का वर्ग कंठ से, चा वर्ग तालु से, टा वर्ग मूर्धा से, ता वर्ग दंत से और पा वर्ग ओष्ठ से। ये पांचों आपके स्पर्श व्यंजन के, स्पर्शी व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है अंतस्थ व्यंजन। तो दोस्तों अंतस्थ व्यंजनों की कुल संख्या चार होती है और ये आपके या, रा, ला, वा, ये चारों जो होते हैं ये आपके अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। अब अगला आपका आता है एर्थ नंबर ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन कौन से होते हैं? शा, खा, शाह, ये आपके चार जो होते हैं ये ऊष्म व्यंजन होते हैं। इस, इसे सा पढ़ा जाता है इसको भी, तो ये आपके चार होते हैं सा, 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 हा, ये ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जो हिंदी वर्णमाला में संयुक्त व्यंजन आपने अभी पढ़े थे, ये भी आपके संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आते हैं। ये आपके तीन होते हैं, कहीं कहीं चार भी दिए रहेंगे। तीन में आपके छत्र ज्ञा, और यदि चार दिए हैं तो उसमें स्रा और जोड़ दिया जाता है। वैसे स्रा जो होता है ये आपका मिश्र वर्ण के अंतर्गत आता है। कहीं कहीं संयुक्त वर्ण में भी दिया रहेगा, जहाँ आपके चार दिए होंगे उसमें छत्र ज्ञा और स्रा, ये चार दिए होंगे। अब इसके बाद आपका आता है वर्णमाला में वर्णों का विभाजन। तो वर्णमाला में वर्णों का विभाजन कितना है? आपके ग्यारह स्वर हो गए, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, रे, ये आपके ग्यारह स्वर होते हैं। इसका दो आयोगवाह हो गए, अंग और आह, ये दोनों आयोगवाह वर्ण होते हैं। इसका तैंतीस व्यंजन मैं ऊपर आपको बता चुका हूँ। तीन संयुक्त वर्ण होते हैं, छत्र ज्ञा, और एक मिश्र वर्ण होता है, ये होता है स्रा।
ये आपका वर्णमाला का उच्चारण स्थान और वर्णमाला कंप्लीट हो गया है बिल्कुल। अब आगे इसके कुछ जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं दो तीन, उनको देख लेते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन है, पार्श्विक स्वर कौन सा होता है? तो ला जो होता है इसे पार्श्विक स्वर कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा जरूर कि पार्श्विक स्वर किसे कहते हैं। तो इसे ला को ही कहा जाता है पार्श्विक स्वर। और दोस्तों आज आपको कमेंट बॉक्स में ये क्वेश्चन का आंसर देना है। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि छह वर्ण किन दो वर्णों से मिलकर बना है, किन दो से मिलकर बना है, ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में आंसर देके जरूर बताना है। और अपने आंसर अधिक से अधिक संख्या में दे दें। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको बता दूंगा कि छह किससे मिलकर बना हुआ है। अब इलेवन नंबर क्वेश्चन है, अर्धस्वर कौन सा होता है? तो या और वा होते हैं, ये दोनों अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं, या और वा। अब अंतिम क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, प्रकंपित व्यंजन कौन से होते हैं? तो रा व्यंजन जो होता है ये आपका प्रकंपित प्रकंपित व्यंजन के अंतर्गत आता है। ला होता है पार्श्विक व्यंजन, अर्धस्वर होता है आपका या और वा, और प्रकंपित व्यंजन आता है आपका रा होता है। ये दोस्तों आपके ट्वेल्व क्वेश्चन और पूरी वर्णमाला लगभग कंप्लीट हो गई है। इसके जो कुछ क्वेश्चन बचे होंगे उनको भी मैं जल्द आपको बता दूंगा। और मैं जल्द ही आपके हिंदी के हंड्रेड क्वेश्चन का एक पार्ट लेकर आ रहा हूं जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे आपको एग्जाम के लिए। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कर दें। अन्य सभी वीडियोज़ को देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, वहाँ पे जाके आप लोग सभी वीडियोज़ देख सकते हैं। और अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में आप लोग पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें। थैंक यू दोस्तों।